बाज़ार में मिलने वाले हार्मफुल केमिकल फुल वो रोज़ सिरप लेना बंद कर दीजिए और घर पर सिर्फ पचास रुपए में ये रोज़ सिरप बनाइए, जिससे आपका खून भी बढ़ेगा और आपकी खूबसूरती में चार चांद लग जाएंगे। इसे आप बिना फ्रिज के एक साल तक रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। वैसे आपका फेवरेट ड्रिंक कौन सा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए आज की न्यू रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें लेना है 100 ग्राम देसी गुलाब की पंखुड़ियाँ। इस रेसिपी के लिए आपको देसी गुलाब ही लेना है, फार्मी या फिर बुके स्टॉल वाला गुलाब नहीं लेना है। इसे दो से तीन बार अच्छे से धो लेना है। अच्छे से धो लेने के बाद इसका पूरा पानी निकाल कर हमें कढ़ाई में डालना है। अच्छे से पूरे पंखुड़ियाँ निकालने के बाद गैस पर रखेंगे और डालेंगे दो कप पानी, मतलब 500 ml पानी डालना है। मेज़रमेंट बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। अगर आप इसी तरीके से परफेक्ट ये सिरप बनाएंगे तो ये एक साल तक बिना फ्रीज के भी रह जाएगा, ये ख़राब नहीं होगा। अब हमें इसे थोड़ी देर पकाना है। जैसे जैसे हम इसे पकाएंगे ना, जो पंखुड़ियों का कलर है वो पानी में डिज़ोल्व होने लगेगा। तो आज की रेसिपी में हम ना तो कोई प्रिजर्वेटिव कलर डालेंगे, ना ही आर्टिफिशियल फ्लेवर डालेंगे। बिना इन सभी के हमारा ये बहुत ही बेहतरीन रोज़ सिरप बनकर तैयार होगा। और रोज़ सिरप अगर आप गर्मी में इस्तेमाल करते हैं तो आपके माइंड को स्ट्रेस फ्री रखता है, आपकी खूबसूरती बढ़ाता है और आपके बॉडी को ठंडा रखता है। तो आप देख सकते हैं सारा जो कलर और फ्लेवर है वो पानी में आ चुका है और दोनों में डिफरेंस देखिए आप, पंखुड़ियों का कलर पूरा लाइट हो चुका है। अब हमें इसे छान लेना है। तो सारा अर्क जो है वो पानी में आ चुका है और इसे छान लेने के बाद ये हमारा Rose water बनकर तैयार हो चुका है, जिसमें काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसे बिना कलर के बनाने के लिए हम एक ट्रिक इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है beetroot. जी हाँ दोस्तों, आज के शरबत में ना दो काम होने वाले हैं। एक तो ये गर्मी में ठंडा भी रखेगा और अगर आपको आयरन की कमी है या खून की कमी है तो उसे भी वो पूरा करेगा। तो आधे बीट को हमने अच्छे से काट कर मिक्सर के जार में डालकर पीस लिया है, थोड़ा पानी डालकर, और ये देखिए ये हमारा जूस बनकर तैयार हो चुका है। अब हमें लेना है कढ़ाई, इसमें डालेंगे हम ये Rose water, साथ ही डालेंगे दो कप शक्कर। जी हाँ, मैंने जो कप लिया है वो 250 ml का है। ये सारी बातें मैं आपको बिल्कुल ध्यान से बता रही हूँ। और इसे हमें शक्कर घुलने तक पकाना है। जैसे ही सारी शक्कर घुल जाए हमें इसमें डाल देना है beetroot का जूस, लेकिन इसे छान कर डालेंगे। और beetroot का जूस डालने के बाद ये शरबत का कलर इतना अच्छा, मतलब बिल्कुल रेड कलर का हो जाएगा बिना कलर के। तो ये जो शरबत है इससे आपके कई फ़ायदे होने वाले हैं। और अच्छी बात यह है कि ये सिर्फ घर पर पचास रुपये में मिल जाता है और बाज़ार में आप लेने जाते हैं तो ये लगभग ढाई सौ से तीन सौ रुपए का मिलता है। तो घर पर ही बनाइए ना इतना अच्छा और हेल्दी शरबत। अब इसके ऊपर का जो फोम है, देखिए beetroot का जूस डालने से इसमें फोम आ जाएगा। तो इसे आप छन्नी से इस तरीके से निकालेंगे तो आसानी से ये सारा फोम निकल जाएगा। तो ये भी एक बहुत अच्छी ट्रिक है, इस तरीके से आप फोम या शक्कर के ऊपर की गंदगी निकाल सकते हैं। अब इसे हमें फिर से पकाना है। अब इसे लगभग आठ से दस मिनट के लिए पकाना है ताकि जो शक्कर है वो थोड़ा अच्छे से पक जाए और इसके एक हल्की चाशनी बने। तार वाली चाशनी नहीं बनानी है दोस्तों, ना ही हमें बहुत ज़्यादा इसे गाढ़ा बनाना है। आठ से दस मिनट पका लेने के बाद हम इसमें कुछ चीज़ें और डालेंगे, लेकिन इसे चेक कर लीजिए। देखिए बिल्कुल चिपचिपी चाशनी बनी है, जैसे गुलाब जामुन की चाशनी होती है, तार वाली चाशनी नहीं है। अब हमें इसमें डालना है नींबू का रस। नींबू का रस डालने से जो इसके अंदर की शक्कर है वो क्रिस्टलाइज नहीं होगी। साथ ही फ्लेवर के लिए बस दो चम्मच Rose water, नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। अच्छे से मिलाइए और इसे ठंडा होने दीजिए। हमें इसे अच्छे से ठंडा करना है, फिर ही इसे स्टोर करना है। तो मैं इसे बिल्कुल ठंडा होने के बाद इसे मैं स्टोर करूँगी। ठंडा होने के बाद देख सकते हैं इसमें कितनी अच्छी शाइन है और बिल्कुल बाज़ार जैसा ये रोज़ सिरप या फिर रोज़ शरबत बनकर तैयार हो चुका है। अब इसे स्टोर करने के लिए आपको लेना है एक ग्लास का कंटेनर। कोई कांच की बॉटल ले लीजिए, अच्छे से इसे धूप में सुखा लीजिए और फिर ये सिरप स्टोर कीजिए। इसे आप बाहर भी रखेंगे तो ये एक साल तक ख़राब नहीं होगा। बहुत ही शानदार बनता है और अगर आप इसे एक बार बना लेंगे ना, ये मेरी गारंटी आप इसे हर साल बनाएंगे, ये बहुत टेस्टी लगता है। चलिए इसका एक शरबत बनाते हैं। तो मैंने इसमें डाला है ये रोज़ सिरप, फिर डालेंगे हम दूध और अच्छे से इसमें बर्फ़ डालेंगे। आप इसमें मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं थोड़ा गाढ़ा कंसिस्टेंसी रखने के लिए। थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ियाँ, सब्ज़ा के बीज और ये है ड्राई फ्रूट। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसमें आप कलरफुल जेली भी डाल सकते हैं। ये शरबत पीने में बहुत बहुत अच्छा लगता है, काफ़ी रिफ्रेशिंग होता है और गर्मी में तो अक्सर आप इसका सेवन कीजिए। अब इसे सर्व करने से पहले थोड़ी सी जेली डालिए, सब्ज़ा, ड्राई फ्रूट और ये gulab ka sharbat डालिए और अपने मेहमानों के लिए, अपने फैमिली मेम्बर के लिए सर्व कीजिए। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये हो गया एक rose sharbat मिल्क वाला। अब बनाएंगे हम रोज़ मोहितो। तो इसके लिए आपको लेना है ग्लास में कुछ टुकड़े नींबू के, फिर थोड़ा सा मिंट लीव और इसे क्रश कर लेना है।
जब तक ये क्रश हो रहा है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
तो ये जो मोहितो है पीने में बहुत अच्छा लगता है, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है।
फिर इसमें डालेंगे हम सब्ज़ा के बीज, साथ ही डालेंगे रोज़ सिरप और फिर डालेंगे इसमें बर्फ़। अच्छे से बर्फ़ डालिएगा और फिर इसमें क्लब सोडा डालिए तो इसमें दो कलर दिखेंगे। देखिए नीचे के साइड रेड कलर है, रोज़ सिरप है और ऊपर क्लब सोडा, तो इसमें दो कलर आपको दिखेंगे। और फिर इसे मिक्स कीजिए और सर्व कीजिए, बहुत ही रिफ़्रेशिंग लगता है। तो आपको कौन सा शरबत ज़्यादा पसंद आया, मिल्क वाला या फिर रोज़ मोहितो वाला, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसे बनाकर आप सेल भी कर सकते हैं, कम इन्वेस्टमेंट में काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो कैसे लगी आज की ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताना, आपके लिए हेल्पफुल रही होगी तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।